हालो फ्रेंद्स, वेलकम बाक टू माई चैनल, वैसे तो हम प्रॉंस राई के साथ, कोकोनट के साथ, खस-खस के साथ बनाते ही हैं, लेकिन आज मैं जो आप लोग को दिखाने वाली हूँ, वो एक बहुत ही सिंपल, आसान और बहुत टेस्टी रेसिपी है, सो चलिए, लेट् मैंने कडाई में डाल दिया है ओयल, यहां पे मैं मास्टर्ड ओयल का यूज कर रही हूँ, ओयल गरम हो गया है, अब मैं इसमें डाल दूंगी 500 ग्राम्स ओफ प्रॉंस, प्रॉंस को मैं पहले से ही नमक हल्दी से मारिनेट करके आधा घंटा के लिए फ्रिज में रग दी अब मैं इसको 2-3 मिनिट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में चला लूंगी, क्योंकि प्रॉंस को ज़्यादा ओयल में चलाने से प्रॉंस हाड हो सकता है, प्रॉंस फ्राई हो गया है, अब मैं इसको कड़ाई से निकाल दूंगी, अब इसी ओल में मैं डाल दूंगी, दो मीडियम साइज के बाड़ी कटा हुआ प्यास, डाल दूंगी नमक स्वाबनुसार, अब मैं प्यास को अच्छे से फ्राई कर लूंगी, जब तक कि इसका रॉ स्मेल ना चला जाए, और इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, प्यास को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है, अब मैं इसमें डाल दूंगी, हाफ टी स्पून अध्रक लसन का पेस्ट, डाल दूंगी, एक चोथाई चमच हल्दी पाउडर, एक चमच कश्मिरी लाल मीच पाउडर, जिससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, डाल दूंग अगर आपके पास टमेटो सॉस नहीं है, तो फिर आप टमेटो का भी यूज़ कर सकते हैं, अब मैं इसमें डाल दूंगी, एक कब पानी, अब मसालो को अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम में भूनना है, मसालो को मैंने अच्छे से भून लिया है, इसमें से ओल निकलना भी स्टार्ट हो गया है, अब मैं इसमें डाल दूंगी, फ्राई किया हुआ प्रॉंस, अब मैं मसालो के साथ प्रॉंस को अच्छे से मिक्स कर लूंगी, अब मैं डाल दूंगी हाफ कप पानी, क्यूंकि जो ग्रेवी है वो बहुत ड्राई हो गया है, फिर से फ्लेम को लो टू मीडियम में रखके, प्रॉंस के साथ मसालो को बहुत अच्छे से भूनना है, डाल दूंगी दो स्लीट किये हुए ग्रीन चिलीज और हाफ टीस्पून गरम मसाला पाउडर, अब फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो चलिए गरमा गरंग प्रॉंड करी रेडी है, यह एक बहुती सिंपल, इजी और क्विक रेसिपी है, इसे आप जरूर अपने घर में ट्राइ कीजिए, और मुझे कमेंट में जरूर पताईए कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे, तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शियर कीजिए, और प्लीज फ्रेंज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, स्टे टून फर माइ नेक्स्ट वीडियो, तिल देन टेक क्यार, बाबाई!